Hi guys, welcome back. Friends, आपने ये वाली वीडियो ओपन करी है तो इसका मतलब ये है कि आपको slip disc की या फिर रीढ़ की हड्डी को लेकर कुछ ना कुछ problem ज़रूर है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी वीडियो को यहीं पर पॉज कर दीजिए और आप भी पोजीशन ले लीजिए। मैं yoga मैट पर कर रही हूँ, आप बेड पर लेट पर भी लेट कर भी कर सकते हैं इसको। और मैं आपको विश्वास दिलाती हूँ कि वीडियो के एंड तक आपको कुछ ना कुछ आराम ज़रूर मिल जाएगा। तो वीडियो को पॉज करके आप पोजीशन ले लीजिए, बेड पर ही चाहे yoga मैट पर दिक्कत होती है तो कोई problem नहीं, और आप करनी स्टार्ट कर दीजिए। I hope आप ने पोजीशन ले ली होगी अपनी जिस भी स्थिति में, जिस जहाँ पर भी आपको करनी है ये वाली exercises. तो आपको ये सबसे पहले तो ये वाली है, उल्टे लेट कर ये वाली exercise करनी है। ठोड़ी के नीचे अपने दोनों हाथों को ऐसे रख लेना है जैसे मैंने रखा हुआ है, और फिर एक एक टांग जो है ऊपर नीचे करनी है। ऑल्टरनेट लेग से करना है। जब टांग को ऊपर करना है तो सांस अंदर लेनी है, जब नीचे लेके जाना है तो सांस को छोड़ना है। तो आपको मनकों के बीच आपके गैप आ गया है, रीढ़ की हड्डी में बहुत दर्द है, उठने बैठने में परेशानी हो रही है, लो बैक एक है, अपर बैक एक है, कुछ भी रीढ़ से की रीढ़ की हड्डी से जुड़ी हुई कुछ भी problem है तो वो जो है इसके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और जैसे कि वैसे अस्थमा के लिए भी अच्छा होता है ये वाला, बट विशेष रूप से जो है ये सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस के लिए, slip disc के लिए, शाटिका के लिए, बैक pain के लिए, एंकिलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस के लिए, मतलब बैकबोन से जुड़ी सभी प्रॉब्लम्स के लिए ये अच्छा है। एक एक पैर से इस तरह से आपने करते जाना है और थोड़ा सा ध्यान देना कि ब्रीद इन ब्रीद आउट ज़रूर करना है। ऊपर लेके जानी है टांग तो ब्रीद इन करना है, नीचे लेके आनी है तो ब्रीद आउट करना है। तो इसको आप 10 20 बारी जितनी बारी भी कर सकते हो करो। सबसे इजी exercise है ये वाली। और सबसे बड़ी बात ये है कि अगर आप बाकी exercises जो मैं बताऊंगी ना इस वीडियो में, अगर आप नहीं कर पाओगे कोई भी exercise तो सिर्फ इसी को ही कर लेना। 5 मिनट, 10 मिनट, 15 मिनट, जितने मिनट भी आप कर सकते हो करना। इससे आपकी जो स्पाइन है वो हेल्दी हो जाएगी और आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब एक एक पैर से करने के बाद अब दोनों पैरों को ऊपर नीचे करना है। ऊपर करेंगे तो ब्रीद इन करना है, नीचे लेके आएंगे तो ब्रीद आउट करना है, ठीक है। तो ये क्या है, आपकी स्पाइन जैसे कि मैंने बताया कि स्वस्थ हो जाती है इससे, और इसमें ना आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है करने के बाद। और सिर्फ अगर आप ये नहीं कर पा रहे हो ना दो पैरों वाली, तो Friends मैं आपको सजेस्ट करूंगी जो ऑल्टरनेट लेग्स वाली इससे पहले हम कर रहे थे वो करते रहिए, ठीक है। इसको ज़रूरी नहीं है कि इसी को करना है। और अगर इसको कर पा रहे हैं तो स्ट्रेच नहीं करना। जैसे मैं देखो बिल्कुल भी ऐसा नहीं कर रही हूँ कि ज़बरदस्ती अपनी टांगों को पीछे की तरफ खींच रही हूँ, नहीं खींच रही ना, बहुत ही आराम से कर रही हूँ मैं। इसीलिए कर रही हूँ ताकि आप भी स्ट्रेच करने की बिल्कुल भी कोशिश ना करें, जैसे मैं कर रही हूँ वैसे ही करें।
और दोबारा से बता रही हूँ कि अगर आप दो लेग्स के साथ नहीं कर पा रहे तो सिंगल सिंगल लेग जो हमने पहले करी थी उसी को ही करते रहें, बट करते रहें। ऐसा नहीं है कि आप छोड़ दें बीच में या फिर आप सोचें कि चलो ये तो मेरे से हो नहीं रही, मैं नेक्स्ट देखती हूँ कि या फिर देखता हूँ कि कौन सी exercise है फिर उसको मैं करूँगी या फिर करूँगा। नहीं, वो सिंगल लेग वाली जो है, ऑल्टरनेट लेग वाली है, वो आपने करते जाना है। इसके बाद भी मैं आपको दो आसन और बताऊंगी और फिर आपको भी अच्छा लगेगा। थर्ड जो है वो ये है, आपने क्या करना है, अपने हाथों को नीचे ले आना है और फिर आपने भुजंग आसन करना है, जो मैंने आपको लो बैक एक के लिए बताया था। सिर्फ मैंने लो बैक एक के लिए एक ही आसन बताया था, तो ये वाला जो है ये आपने करना है। साइड पर अपने हाथों को रख लेना है और सांस भरते हुए ऊपर जाना है और सांस छोड़ते हुए नीचे आना है। देखो मैं कितना धीरे धीरे कर रही हूँ ना, बिल्कुल धीरे धीरे करना है, जर्क बिल्कुल भी नहीं देना है अपनी स्पाइन को, अपनी बैकबोन को बिल्कुल भी आपने जर्क नहीं देखना है। और ऊपर की तरफ देखने की ट्राई करनी है। जब आप ऊपर की तरफ जाओगे दो सेकेंड, चार सेकेंड, जितनी देर भी आप रोक सकते हो रुकने की ट्राई करें। नहीं रुक सकते तो धीरे धीरे वापस आ जाएं सांस छोड़ते हुए, ठीक है। सो तीन से पाँच बार या दस बार या जितनी बारी भी आप कर सकते हो इसको, मैं तो आपको सजेस्ट करूंगी कि टेन टाइम्स इसको ज़रूर करो। जितना मैं ऊपर उठ रही हूँ इतना अगर आप नहीं भी उठ रहे, मतलब उठ पा रहे, तब भी कोई बात नहीं है, इतना जितना उठ पाओ उतना ही उठना, ठीक है। बट दोबारा से बता रही हूँ, जर्क नहीं देना, ये ना हो कि वीडियो ख़त्म होने तक आपको आ, अच्छा महसूस ना हो। मैं चाहती हूँ कि आप अच्छा महसूस करें और आपको लगे कि आपकी बैकबोन की जो दिक्कत है थोड़ी सी कम आपको लग रही है, दर्द थोड़ा कम लग रहा है, आपकी जो रीढ़ की हड्डी है उसमें आपको रिलैक्सेशन लग रहा है। अब क्या करना है, इस तरह से करना है। बट अगर आप ये नहीं भी कर पाओगे तो पहले वाला जो मैं कर रही थी ना उसी को करते रहिए, क्योंकि कई बार जब बैकबोन होना तो होता है तो ये नहीं कर सकते। इसमें क्या करना है, लेफ्ट हैंड के ऊपर राइट हैंड को टिका देना अपनी, और इस तरह से ही दोबारा से भुजंगासन का ही ये एक पोज है। भुजंगासन के वैसे चार पोजेज होते हैं, बट इसमें ही हम मेनली दो ही करते हैं। बट दो भी नहीं, अगर पहले वाला अगर आप जैसे मैंने बताया था ना साइड पे हाथों को रख के वो ही कर लेते हैं सिर्फ, अगर ये नहीं हो पाता है तो ठीक है। तो इसी तरह से करना है, ऊपर देखने की ट्राई करनी है, बट करना बहुत धीरे धीरे है। और मैं आपको बता दूं Friends, प्राणायाम तो करना ही करना है। आपको कोई भी problem है, जैसे कि अगर रीढ़ की हड्डी की problem है, ये वाली exercises के साथ साथ प्राणायाम तो करना ही है। आई बटन में लिंक है और वीडियो के एंड में भी लिंक दे दूंगी, तो वहाँ पे जाकर आप ज़रूर देख लेना प्राणायाम कैसे करना है। इसके बाद क्या करना है Friends, आपको सीधे लेट जाना है पीठ के बल, हाथों को ऐसे साइड पे फैला लेना है, टांगों को इस तरह से मोड़ लेना है जैसे मैंने मोड़ा है, और अपनी लेग्स को दोनों को इकट्ठे ही, जैसे एक पैर के ऊपर दूसरा पैर, और उसको राइट साइड पे लेके आना है। तो आपका जो नेक है उसको आपने लेफ्ट साइड पे कर लेना है और फिर सीधा सेंटर में, फिर उसके बाद आपने राइट लेफ्ट साइड पे लेके जाना है, मतलब ऑल्टरनेट करते जाना है, ठीक है। अब जैसे कि मैं अपने लेफ्ट साइड पे अपनी लेग्स को लेकर गई हूँ और मेरा फेस जो है वो राइट साइड की तरफ है। और अब मैं क्या करूँगी, राइट साइड की तरफ टांगों को लेके आ रही हूँ और लेफ्ट साइड की तरफ मैं अपनी गर्दन घुमा रही हूँ। इसको भी धीरे धीरे करना है और आपने ब्रीद इन ब्रीद आउट का ध्यान रखना है। जब आपने एक साइड पे लेके जाना है तो ब्रीद इन करना है, जब वापस आना है तो आपने ब्रीद आउट करना है, ठीक है। ये करते रहिए धीरे धीरे। और अगर ये नहीं कर पा रहे हैं तो आपने क्या करना है, कोई भी दूसरी exercise, वैसे आप ये करोगे ना आपको बहुत अच्छा लगेगा, मैं बताऊं, इससे बहुत ज़्यादा अच्छा फील होता है। इसके बाद वाली जो मैं बताऊंगी ना टांगों को खोलकर, अगर वो नहीं होती है तो फिर यही करते रहना, बट ये बहुत रिलैक्स फील करोगे इसमें, है ना। प्राणायाम की बात कर रही थी कि अगर आप बेड रिडन हो तो लेटे लेटे ही आप भस्त्रिका, अनुलोम विलोम, कपाल भाती, ठीक है, ये सब करते रहना और उद्गीत, भ्रामरी सब लेटे लेटे करते रहना। और कुछ दिनों के बाद आप इस तरह की exercises करने के लिए रेडी हो जाओगे। मैं आपको पक्का विश्वास दिलाती हूँ Friends, मैंने बहुत सारे लोगों के साथ ये एक्सपेरिमेंट किया है। एक्सपेरिमेंट नहीं, मतलब उनको मैंने सजेस्ट किया, उन्होंने किया और उनको बहुत आराम मिला, क्योंकि मुझे पता है कि इससे आराम आता है। और अब क्या, जैसे टांगों को खोल लिया, थोड़ी से है ना गैप दे दिया, करना वैसे ही है कि लेफ्ट साइड की तरफ अगर टांगों को लेके जाएंगे तो राइट साइड की तरफ आपने अपनी नेक रखनी है, और राइट साइड की तरफ टांगों को लेके जाएंगे तो लेफ्ट साइड पे अपनी नेक रखनी है। और कैसे करना है, ब्रीद इन करना है जब इस तरह से करना है, और जब वापस आना है इस तरह से सेंटर में तो ब्रीद आउट, मतलब सांस को छोड़ना है, ठीक है। तो अगर आप ऐसा करोगे ना, मैं आपको बताऊं Friends, रीढ़ की हड्डी के आपको कोई भी रोग नहीं रहेंगे, रह ही नहीं सकते। और अगर आप कोई भी exercise करना जो है आपको मुश्किल लग रहा है, तो जो सबसे पहले मैंने आपको बताई थी ना मकरासन, उल्टा लेट कर ठोड़ी में, ठोड़ी पे अपने हाथों को रखकर, तो आप वो वाली सिंगल सिंगल लेग वाली आप वही करते रहिए। या फिर ये वाली जो मैंने अभी ये वाली कर रही हूँ, इससे पहले वाली जो मैंने करी थी टांगों को पास में रखकर, ये वाली कोई भी एक exercise कर लो। और फिर आप थोड़े दिनों में देखोगे कि आप ये वाली सारी छः की छः मैंने आपको बताई हैं, ये करने के लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाओगे। और दोबारा से बता देती हूँ, बहुत ज़्यादा problem है, बिल्कुल हिला भी नहीं जा रहा है आपसे, तो लेटे लेटे ही आपने भस्त्रिका, कपाल भाती, अनुलोम विलोम, भ्रामरी, उद्गीत कर लेना है, ठीक है। कुछ दिनों में आपको अच्छा लगने लगेगा। अब मैं आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट्स भी बताऊंगी, आज नहीं बताऊंगी, एक दो दिन में बताऊंगी इसके लिए, slip disc के लिए, वो भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि वो भी आप जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूं आपको मिल जाए वो एक्यूप्रेशर वाले पॉइंट्स। और मैं ये चाह रही थी कि मैं लाइव सेशंस स्टार्ट कर दूं आपके साथ, आ, कि हर रोज़ आधा घंटा बीस मिनट जितना भी टाइम हो उतना हम रोज़ yoga करें इकट्ठे मिलकर, जैसे मैं भी करूँ और आप भी करो, तो लाइव सेशन कर लेते हैं। लेकिन आप मुझे ये बताना कि आपका इस बारे में क्या व्यू है, तो और टाइमिंग्स आपको लगता है कि क्या होने चाहिए इसके लिए। इवनिंग में फोर टू फोर थर्टी होने चाहिए या मॉर्निंग में कोई टाइम है वो आप प्रेफर करते हो, तो वो आप मुझे ज़रूर ज़रूर लिख कर बताना comment section में कि किस टाइम पे आप प्रेफर करते हो कि मैं लाइव आऊँ और yoga जो है आपको करवाऊँ। तो I hope friends, अभी एंड में फिर से ये वाला जब मैं कर रही हूँ ना ये मकरासन, थोड़ा सा ये कर लेना है ना, दस बार बीस बार ज़रूर कर लेना। इससे आप बहुत ज़्यादा, अगर थोड़ा सा आपको तनाव भी महसूस हुआ होगा बाकी सब करने में, तो इससे आप रिलैक्स फील करोगे। और बीच में अगर आप थक जाते हो ना तो ऐसे ही बस नीचे सिर रख के लेट जाना और फिर उसके बाद जब आपको लगे कि आप थोड़ा रिलैक्स फील कर रहे हो फिर से करने लग जाना। तो चलिए Friends, करती हूँ आज का वीडियो यहीं पे एंड। मुझे comment section में लिखकर ज़रूर बताना कि क्या आपने रिलैक्स फील किया ये वाली exercises करके या नहीं किया। ज़रूर ज़रूर अपने जो ओपिनियन है comment section में लिखना, मुझे बहुत अच्छा लगेगा। और फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे। और मैं चाहती हूँ कि हम सब मिलकर एक अच्छी ज़िंदगी जिएं, स्वस्थ जीवन जिएं, ताकि हम बीमार ना हो और हम अंग्रेज़ी दवाइयों से बचे रहें और अच्छा योग करें और स्वस्थ रहें। तो ठीक है, मिलती हूँ फिर जल्दी ही एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सब लोग yoga करते रहना, स्वस्थ रहो, मस्त रहो। Bye friends.